साफ बोल दो कि सर मुझे आंसर नहीं आता है और मैं आंसर नहीं दूंगा। <laughs> ऐसा भी मत बोल देना कि आंसर नहीं दूंगा, है ना, वरना पता चला मैं आंसर नहीं दूंगा। अगर तुम्हें कोई आंसर नहीं आया मे बी, तुम्हारा सबसे पहला आंसर होना चाहिए उस चीज को लेके सॉरी सर और sorry madam, I don't know the answer, please ask next question. ये मैंने पहले के वाइवाज में भी बताया। साफ बोल दो कि सर मुझे आंसर नहीं आता है और मैं आंसर नहीं दूंगा। <laughs> ऐसा भी मत बोल देना कि आंसर नहीं दूंगा, है ना, वरना पता चला मैं आंसर नहीं दूंगा। तो मैं है ना, मैं क्या चाहता हूं एक student से, मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूं, सिंपली बोल दो sorry sir, I don't know the answer, please ask next question. ये तुम्हें बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएशन से बचा सकता है, बहुत ज्यादा प्रेशर से बचा सकता है।
बिल्कुल।
And keep that in mind. तुम लोग बहुत लकी हो जो आज तुम लोग ये पॉडकास्ट में हो, क्योंकि मैं तुम्हें ऑनेस्टली बता रहा हूं, एक चीज ये बोल देने से कि भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लो, ये पता होने से कि तुम चाह के भी 60% क्वेश्चन से ज्यादा का आंसर नहीं दे पाओगे, तुम अपना माइंड पॉजिटिव मेकअप करके जाओगे कि मुझे 100% आंसर नहीं देना है। बता प्रकाश।
टी, टीचर वैसे भी यार वैसे भी कुछ चांद सितारे वाली बात पूछेगा ही नहीं। वो वो पूछेगा जो उसके सामने फाइल रखी है।
हम्म।
और हमारे पास तो मतलब एक तो मैं थोड़ा लक्की था कि आ, मुझे टीचर ऐसा थोड़ा सा कूल मिल गया था कि मैंने जैसी फाइल दी उनने पूछ लिया कि एक बात बताओ तुमने बनाई है?
हम्म। हाँ। हम्म।
मैंने मैम देखिए सेवेंटी परसेंट मैंने बनाई है थर्टी परसेंट ये है।
<laughs> यार ये, ये क्या लोचा है मुझे बताओ यार, कि तुम लोग फाइल अपनी नहीं बनाते हो।
अरे भैया एक तो पीछे बैठने वालों की दिक्कत ही यही है।
हम्म, बैक बेंचर्स।
<laughs> बैक बेंचर की दिक्कत ही यही है कि उनको याद आता है जब मैडम बोल दे कि अब बचे हैं आखिरी के दस बच्चे जिनने नहीं दिए फाइल और वो पूरी क्लास कब दे चुकी होती है हमें नहीं पता होता।
हम्म।
मतलब कि या तो कॉपी कलेक्ट हो रही है या प्रोजेक्ट कलेक्ट हो रहा है।
हम्म।
इन दोनों में हमेशा कंफ्यूजन रहता था कि या तो ये क्लास की होमवर्क की कॉपी मांग रहे हैं या प्रोजेक्ट की कॉपी मांग रहे हैं।
हाँ, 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 हाँ। हम्म।
जैसे मैम ने बोला कि भाई अब दस प्रोजेक्ट बचा है तब याद आता अच्छा साठ बच्चों की क्लास में पचास दे चुके हैं अब बनाना चालू करना पड़ेगा।
हाँ।
अब जब बनाना चालू करना है तब पहले सबके देख लिया ऐसे एक बार प्रोजेक्ट में नज़र मार ली एक बार मैम से पूछा मैम किसी का मिल जाएगा क्या पिछले साल वालों का? मैम ने बोला नहीं बनाओ खुद से।
हम्म।
अब लो।